नमस्कार हर हर महादेव जै महाकाल आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन मित्रों आप सभी से आग रहे हैं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकॉन बना हुआ है घंटी के नेशान को दबाएं जिससे आपको सारी जानकारी सबसे पहले मिले आप मेरे कोई भी वीडियो कोई भी उपाई मिस ना कर पाएं महादेव आपका कल्यान करें आपका जीवन मंगल मैं हो धन्यवाद नमस्कार नमस्कार मैं हूँ वैभवनाच शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन और मेरे यूट्यूब चैनल पर मेरा विशेश कारिकरम वैभववाणी मित्रों आज हम लोग बात करने जा रहे हैं 31 जनवरी को पढ़ने वाली विशेश तिथी मागी पूर्णिमा के बारे में मागी पूर्णिमा पर कुछ चोटे चोटे से उपाए करके आप अपना भाग बदल सकते हैं और आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप मागी पूर्णिमा पर कौन सा उपाए करके महालक्षमी को प्रसंद करें और महालक्षमी को प्रसंद किये जाने वाले कुछ विशेश उपाए बताने के साथ साथ मैं आपको बताऊंगा मागी पूर्णिमा पर दान और धर्म कारे करने का महात्म क्या है तो आईए जानते हैं माग पूर्णिमा पर किये गए दान धर्म और इसनान का विशेश महात्म हमारे धर्नशास्त्रों में है पंचांग के नुसार ग्यारावे महीने यानी मागमास में इसनान दान धर्म कर्म का विशेश महात्म है इस दिन को पुन्ययोग भी कहा जाता है इस इसनान को करने से सूर्य और चंद्रमा युक्त दोशों से मुक्ते मिलती है ब्रह्मा वैवर्त पुराण में ऐसा कहा गया है कि मागी पूर्णिमा पर खुद भगवान विश्णू गंगा जल में निवास करते हैं इस दिन भैरव जैन्ती भी मनाई जाती है मागमा स्वेम भगवान विश्णू का स्वरूप बताया गया है पूरे महिने इसनांदान नहीं करने की स्थिती में केवल मागी पूर्णिमा के दिन तीर्थ में इसनान कर लिया जाए तो सम्पूर्ण मागमास के इसनान का पूरा फल इसनान करता को प्राप्त होता है माग हिसनान वैज्ञानिक दृष्टिकोंड से भी बहुत मत्वपूर्ण है माग में ठंड खत्म होने की ओर रहती है तथा इसके साथ ही स्प्रिंग सीजन की शुरुवात होती है रितु के बदलाव का स्वास्त पर प्रतिकूल असर नहीं पड़े इसलिए प्रते दिन सुबह इसनान करने से शरीर को मजबूती प्रदान होती है शास्त्र इवं पुराणों के नुसार पोश मास की पूर्णिमा से माग मास की पूर्णिमा तक माग मास में पवित्र नदी नर्मदा गंगा यमुना सरस्वती कावेरी सहित अन्य जीवन दाइनी नदियों में इसनान करने से मनुश्य को पापों से छुटकारा मिलता है और स्वर्ग लोका रोहन का मार्ग खुल जाता है जब करक राशी में चंद्रमा और मकर राशी में सूर्य का प्रवेश होता है तब मागी पूर्णिमा का योग बनता है इस योग को पुन्य योग भी कहा जाता है इस इसनान के करने से सूर्य और चंद्रमा का अगर कोई कुंडली में खराब योग होता है तो उस दोश से मुक्ति मिलती है मास स्वेम भगवान विश्णु का स्वरूब बताया गया है यानी मागमास जो है पूरे महीने इसनानदान नहीं कर पाने के इस तिती में अगर कोई व्यक्ति केवल मागी पूर्णिमा की तिती में तीर्थ में इसनान करे तो संपूर्ण मागमास के इसनान का पूरा पूरा पूर्णफल उस जातक को मिलता है महभारत में एक जगह इस बात का उलेख करते हुए कहा गया है कि इन दिनों में अनेक तीर्थों का समागम होता है वहीं पद्मपुराण में कहा गया कि अन्यमास में जब तप और दान करने से भगवान विश्नु उतने प्रसंदन नहीं होत जितने वे मागमास में इसनान करने से होते हैं निर्णे सिंदु में कहा गया कि मागमास के दोरान मनुष्य को कम से कम एक बार पवित्र नदी में इसनान अवश्य करना चाहिए बले पूरे महीने इसनान का योग ना बन सके लेकिन मागमास की पूर्णिमा के इसनान से स्व तक बन जाता है जो लोग लंबे समय तक स्वर्ग लोग कानन लिना चाहते हैं उन्हें माघमास में सूरी के मकर राशी में इस्थित होने पर अवश्य तीर्थ में इस्नान करना चाहिए मागमास में दान का भी विशेश महत्व है दान में तिल, गुड़ और कंबल का विशेश दान करना चाहिए मत्स पुराण का कथन है कि मागमास की पूर्णिमा में जो व्यक्ति ब्राह्मन को दान करता है उसे ब्रह्मलोक की प्राप्ति होती है माग मास में पवित्र नदियों में इसनान करने से विशेश उर्जा प्राप्त होती है वहीं शास्त्रों वा पुराणों में वर्णित है कि इस मास में पूजा नर्चन और इसनान करने से भगवान नाराण को प्राप्त किया जा सकता है वहीं मास के इसनान से स्वर्ग की प्राप्ती का मार्ग भी प्रशस्त होता है माग पूर्णिमा के अवसर पर भगवान सत्यनाराण जी की कथा कही जाती है भगवान विश्णु की पूजा में केले के पत्ते, केले के फल, पंचामरित, सुपारी, पान, तिल, मौली, रोली, कुमकुम, दूरवा का उपयोग किया जाता है सतिनारायन भगवान की पूजा के लिए दूद, शहद, केला, गंगाजल, तुलसी का पत्ता, मेवा मिला करके पंचामरित तयार करना चाहिए मागी पूणिमा के दिन श्रदालो इसनान दान पूजा पाठ यग्यादी करते हैं मागी पूणिमा के दिन श्रदालो इसनान करने वाले व्यक्ति को भगवान विश्नु की असीम कृपा प्राप्त होती है सुख सौभाग या धन संतान की प्राप्ती होती है इस कारण से माग शिसनान को बहुत ही पुन्यशाली बताया गया है शास्त्रों में कृष्ण भक्ती, आनंद, सुख और सौभाग देने वाली मानी गई है श्री कृष्ण की हर लीला भी हर इनसान को अपने गुण और शक्तियों को पहचान करके उनसे सफलता पाने का संदेश देती है श्री कृष्ण द्वारा बताया गया करमयोग भी कलय हो और दुखों से बचने का सबसे बेहतर और बेजोड सूत्र है भगवान विश्णू श्री कृष्ण या उनके अवतारों की भक्ती से ही हर कलय कलेश को दूर करके जीवन को सरल, सहस, सहज और सभागय शाली और सफल बनाने के लिए पूर्णिमा की तिती का महात्म बहुत जादा है सुबह भगवान श्री कृष्ण को गंगाजल और पंचामरिट से आप इसनान कराएं इसनान के बाद गंद, सुगंदित, फूल, अक्षत, पीले, वस्त्र चढ़ाएं श्री कृष्ण को माखन मिस्री का भोग लगाएं सुगंदित, दूप और दीप प्रजवलित करके भगवान श्री कृष्ण का मंत्र जो मैं आपको बताऊं उसको पूरी आस्था से जाप करना चाहिए इससे सौभाग ये बढ़ता है, कलह नाश होता है और भगवान श्री कृष्ण की कृपा मिलती है तो ये जो विशेश मंत्र है ये है ओम नमो भगवते नंद पुत्राय, ओम नमो भगवते गोविंदाय ओम कृष्णाय गोविंदाय नमो नमह इस मंत्र को जाप करने के बाद, ध्यान से इसका प्रयोग करने के बाद भगवान श्री कृष्ण या भगवान विश्णू की आरती करनी चाहिए प्रसाद बाटें और खुद ग्रहन करें पूजा आरती में हुई गलती के लिए आपको शमाप्रार्थना करनी चाहिए माघमाज को 32 पूर्णिमा को 32 पूर्णिमा का वरत भी कहा जाता है शास्त्रों के नुसार माघी पूर्णिमा के दिन अन्नदान और वस्त्रदान का बड़ा विश्यश महात्म है इस्तिती को इस्नान के पश्चात भगवान विश्नु की पूजा की जाती है श्रीहरी की पूजा के पश्चात यथासंभव अन्न का दान करना चाहिए अत्वा भूखे को भरपेट भोजन कराने का नियम है शैव मत को मानने वाले व्यक्ति भगवान चंकर की पूजा करते हैं जो भक्त शिव और विश्नु के प्रती समदर्शी होते हैं वे शिव और विश्नु दोनों की ही पूजा करते हैं कामना पूरी करने के लिए माग पूर्णिमा में आप कुछ विशेश उपाए भी कर सकते हैं तो आई ये जानते हैं कौन-कौन से हैं वो विशेश उपाए महादेव शिव को विशेश मंत्र से सहद से मधू से हनी से इसनान कराना शाम को इसनान कराने के बाद सफेद वस्त्र पहन करके चोकी पर सफेद वस्त्र बिचा करके शिवलिंग को अक्षत से बने अश्टदल कमल पर आपको इस्थापित करना चाहिए शिवलिंग को एक पात्र में रख करके गंगाजल और दूद्ध मिले हुए पवित्र जल से आप इसनान कराएं इसके बाद शहद की धारा जो मंत्र मैं आपको बताओं इससे आपको शिवलिंग पर समर्पित करनी चाहिए इस मंत्र को बोलते हुए करने से पाप का नाश होता है और सम्रिद्धी की प्राप्ति होती है यह मंत्र इस प्रकार है दिव्यही पुष्पय समुद भूतम सर्वगुण समन वितम मदुरं मदुनाम आंगम इसनानार्थम प्रतिग्रीहताम इस मंत्र का उचारण करते हुए आपको शहद से इसनान कराना चाहिए शहद इसनान के बाद शुद्जल से इसनान और भगवान शिव का पंचोपचार पूजन यानि पांच प्रकार के पदार्थ चंदन फूल बिलवपत्र और मिठाई का भोग लगा करके आप पूजन करें धूब दीप और कपूर से भागेशाली होंगे किन्तु जो श्रदालू किनी कारण से तीर्थ में नहीं जा सकते अपने घर से बाहर नहीं जा सकते वे साफ जल को किसी बाल्टी में भर करके उसमें आवला और तुलसी दल का चूर्ण मिला ले और थोड़ा सा अगर घर में घंगा जल है या किसी भी त तीर्थ का जल है उसको मिला करके काले तिल डाल करके ये तीन चार चीज़ें डाल करके आवला तुलसी का पत्ता या तुलसी का चूर्ण तुलसी के पत्ते का एक चम्मच या एक चुटकी काला तिल और कोई भी तीर्थ का जल हो तीर्थ का जल ना भी हो तो इन तीन को मिला करके आप इसनान कर सकते हैं आपको ये बता दें कि पूर्णिमा में प्राता इसनान यथा शक्तिदान और सहस्र नाम अत्वा किसी इस्तुरोद्वारा भगवान विश्णु की अराधना करने से मनोवांचित्फल की प्राप्ति होती है निश्काम भाव से माग मास में इसनान करना मोक्ष को दिलाता है माग इसनान से समस्त पाप ताप शाप नश्ट हो जाते हैं माग इसनान से व्रती इस्त्री पुरुष को नित्य कुछ न कुछ दान अवश्य करना चाहिए शास्त्रों में ऐसा भी कहा गया है कि मागी पूर्णिमा पर स्वेम भगवान वि पर उप मानी गई हैं मान्यता है कि माग पूर्णिमा में इसनान करने से सूर्य और चंद्रमा से सम्मंदित जो भी खराब योग होते हैं कुंडली की कुंडली में उससे मुक्ति मिलती है परक दोत शर्णिमा खराब गिया जाएं में इसना साथ मुक्ति म게 उसी। झाल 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 झाल